तो दोस्तों आप भी CSC के साथ जोड़कर अच्छा खासा जो कि सर्विस में काम कर कर अच्छा खासा पैसा कमाना चाहते हो, मतलब सीधी सीधी सी बात है, आपको जो कि यहाँ CSC ID लेकर CSC के साथ जोड़कर CSC का सभी गवर्नमेंट प्राइवेट सर्विस में काम कर कर जो कि महीने में अच्छा खासा पैसा कमाना चाहते हो, तो दोस्तों आज की वीडियो में आप सभी को जो कि मैं छह स्टेप दूंगा। छह स्टेप में दोस्तों आप जो कि आसानी से आप एक CSC ID create कर पाओगे, वो भी 100% सही तरीके से विदाउट ऐसा इन्वेस्ट करके, वो भी आपको फ्री में मिलेगा आईडी पासवर्ड। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप हमें जब पहली बार है तो दोस्तों वो लाल कलर का बटन दबा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और पास में जो बेल आइकॉन है उसे ऑल पर ऑन कीजिए। जब भी हम नया वीडियो अपलोड करेंगे सबसे पहले आपके पास आएगा। मैंने बोला था Kaise Milega CSC ID Turant, how to apply instant CSC ID. तो दोस्तों मैं आपको इसी प्रोसेस ही बताऊंगा। आपने थंबनेल और जो कि टाइटल पर तो देख ही लिया। उसके बाद हम नीचे नीचे आ जाते हैं। तो दोस्तों मैंने आपको ये भी बोला था कि रेडी रखो mobile number plus mail ID, Aadhaar plus PAN card plus passbook, then ID create. तो दोस्तों 100% सही है, इतना सब कुछ डॉक्यूमेंट आपके पास है तो दोस्तों आपको आईडी क्रिएट होके मिल जाएगा। उसके बाद आती है दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको बताया था पांच ऐसे प्रोसेस बताऊंगा जिसके थ्रू जो कि आपको आईडी मिलने में बहुत आसान होगा। कि दोस्तों जो कि पहली प्रोसेस जो होगा कि डॉक्यूमेंटेशन, उसके बाद मैं दो नंबर प्रोसेस बताऊंगा अप्लाई प्रोसेस, उसके बाद दोस्तों मैं बताऊंगा अप्रूवल प्रोसेस, बताऊंगा दोस्तों आपको डीएम मीटअप, उसके बाद दोस्तों मैं आपको बताऊंगा आईडी जनरेट 100%। मतलब पांच नंबर प्रोसेस जब हम आएंगे तो दोस्तों उसी पांच नंबर प्रोसेस में आपका आईडी जनरेट हो जाएगा। CSC सर्विस में भी हम काम कर सकते हैं। और इन पांचों के पांचों में से भी हमको जो कि नहीं मिलता है तब भी मैंने आपको जो कि एक छह नंबर वाला मैंने जो कि प्रोसेस बताऊंगा जिसके थ्रू आपको जो कि आईडी मिल जाएगा और आप जो कि CSC के साथ काम कर पाओगे। तो दोनों के दोनों जो कि जेन्युइन प्रोसेस है, देख सकते हो documentation plus online apply process. तो भाई मैंने आपको बोला था mobile number, Gmail ID, Aadhaar का Aadhaar plus PAN card, passbook plus TEC, police verification certificate, इतना डॉक्यूमेंट आपके पास जो कि अभी रहना बहुत जरूरी है। दोस्तों आपके पास ये डॉक्यूमेंट ना होगी तो दोस्तों आप इस प्रोसेस में जो कि आगे बढ़ नहीं पाओगे, उसके बाद जो कि आप अप्लाई तक भी आप कर नहीं पाओगे, तो आपको आईडी भी नहीं मिलेगा, क्योंकि इतनी डॉक्यूमेंट की बगैर आपको जो कि इन्हीं डॉक्यूमेंट को लेकर CSC आपको जो कि भरोसा कर कर आपको एक आईडी पासवर्ड दिलाती है, जिसके थ्रू आप जो कि इंडिया का सभी स्टेट, सभी डिस्ट्रिक्ट, सभी प्राइवेट ऐसे ऐसे बड़े बड़े कंपनी के सर्विस को जो कि आप एक्सेस कर पाओगे। इसीलिए आपको इन्हीं डॉक्यूमेंट की आपको जो कि जरूरत होती है जब भी आप CSC ID लेने के लिए जाते हो। सब कुछ डॉक्यूमेंट रेडी है, अभी तक आपके पास रेडी नहीं है तो तब भी चलेगा, आप जो कि वीडियो देख के बाद में एक साथ इकट्ठा कर सकते हो। और आपके पास रेडी है तो दोस्तों बहुत बढ़िया बात है, इतना सब कुछ डॉक्यूमेंट है तो दोस्तों हमें क्या करना है, हमें सीधे जाना है C S C register dot G O V dot in वाली वेब पोर्टल पर आना है। और यहाँ पर तो आप देख सकते हो इसी साइट से हमें जो कि अप्लाई करने का प्रोसेस मिलती है। तो यहाँ पर हमें सीधी सी बात लिखा गया है न्यू रजिस्ट्रेशन स्टेटस चेक जो भी है आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है और आपने पहले से रजिस्ट्रेशन करके रखे और आपका जो कि अंडर रिव्यू पर अभी तक फंसा है तो दोस्तों वो प्रोसेस भी मैं बताऊंगा। वीडियो आप कंप्लीट देख लेते हो तो दोस्तों आपको ऑटोमेटिक पता चल जाएगा कि एक्चुअली में CSC ID approval कैसे किया जाता है। तो आपको वीडियो को कंप्लीट देख लेना है बस। तो भाई हम आते हैं यहाँ पर, तो जब रजिस्ट्रेशन सेक्शन पर आ जाते हैं तो दोस्तों हमें यहाँ पर ढेर सारे ऑप्शन मिल जाते हैं जिसके थ्रू कि हम CSC ID प्राप्त कर सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो हमें बस cscvle को cscvle through ही जो कि हमें CSC ID प्राप्त करना है। तो हमने ये वाला क्लिक कर दिया और यहाँ पर दोस्तों जो भी मैंने बोला था जो कि आपका टीईसी सर्टिफिकेट का जो नंबर होती है वो नंबर यहाँ पर आपको देने के लिए पड़ेगा। उसके बाद आपका जो भी मोबाइल नंबर है, जो मोबाइल नंबर आधार कार्ड पर लिंक है, उसी नंबर को आपको यहाँ पर देने के लिए पड़ेगा और कैप्चा फिल करके दोस्तों सबमिट बटन पर हमें क्लिक करके आगे वाली प्रोसेस पर निकल जाना है। करके सबमिट कर देते हैं और हमारा जो कि आईडी एक्चुअली में अंडर रिव्यू पर चला जाता है सीएससी के पास जब वेरिफिकेशन के लिए, तो दोस्तों हमें उसे छोड़ देना है। रजिस्ट्रेशन होने के कुछ दिन के बाद, मतलब 10 या 15 दिन के लेटर हमें छोड़ देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो मैंने प्रोसेस बताया है ये वाला प्रोसेस देख सकते हो, डायरेक्ट हमें जो कि डीएम सर को कॉल करके हमें बातचीत करना है। वहां से हमारा बातचीत ना हो पाती है, कॉल रिसीव नहीं करते हैं, तो दोस्तों हमें क्या करना है, यहाँ पर देख सकते हो विजिट डीएम ऑफिस और बातचीत। मतलब डीएम ऑफिस तो ऐसे नहीं होता है, एक एक जगह पर होता है, एक एक जगह पर नहीं होता है। वैसे तैसे आपको कॉन्टैक्ट दिलाकर जो कि आपको वैसे भी आपके एरिया में वैसे वैली होंगे, बहुत लोगों को पता है कि डीएम कहाँ पर रहती है, कहाँ का डीएम होती है, सब कुछ डिटेल वगैरह रहती है। तो थोड़ी बहुत आपको एड्रेस वगैरह निकाल के दोस्तों आपको सीधे विजिट करने जाना है, उनके साथ फिजिकली आपको जो कि मीटअप करने जाना है, मतलब आमना सामना जो कि आपको उनसे बात करने के लिए चले जाना है। जब आप फिजिकली जो कि उनके साथ बात कर रहे होते हो और या जो कि फिजिकली बात करने के लिए जाते हो तो दोस्तों आपको जो कि आपके साथ सेंटर का आपका एक सेंटर का फोटो लेके जाना है। उसका दोस्तों आपका एरिया में कौन सी क्या प्रॉब्लम हो रही है, पब्लिक या सिटीजन को क्या दिक्कत हो रही है, आपका लोकेशन क्या है, आपका सब कुछ जो कि डिटेल आपको डीएम सर को डिटेल में आपको समझाने के लिए पड़ेगा कि मेरे एरिया में ऐसा प्रॉब्लम हो रही है, मेरे एरिया में CSC ID का जरूरत है, मैंने जो कि CSC ID already apply करके मेरा अंडर रिव्यू पर फंसा है, तो आप मुझे अप्रूव कर दीजिए। तो दोस्तों वहां से कुछ रिप्लाई आता है, जैसे कि आपके एरिया में ऑलरेडी CSC ID है, आपके वहां पर जो कि ऑलरेडी आपके जीपी में चल रही है, तो दोस्तों आप वहां से भी कुछ बातचीत करके उनके साथ जो कि, कि बहुत ऐसे जगह में जो कि CSC ID होते हुए भी CSC ID मिल जाती है, तो, तो आपके ही पास से आपको जो कि अच्छे खासी से आपको बात करना है, ऑलरेडी इंप्रेस कर लेना है और आपको जो कि आईडी के लिए अप्रूव करना है। उसके बाद दोस्तों आती है आपको जो कि रिटर्न होम आ जाना है। जब आप बातचीत कर लेते हो और जो कि आपका ठीक ठाक हो जाता है तो दोस्तों आपको आना है और जो कि दो दिन के बाद आपका जीमेल में या आपका जो कि डीजी मेल में आपका आईडी पासवर्ड रिसीव हो जाएगा। और फिर भी आपका आईडी पासवर्ड अप्रूव नहीं होती है तो दोस्तों आप जो कि दोबारा कॉल कर सकते हो और उनसे बात कर सकते हो, फिर भी आपका जो कि वो वाला प्रोसेस काम नहीं करते हो तो दोस्तों हमें लास्ट सिक्स नंबर वाला प्रोसेस हमें अप्लाई करने के लिए पड़ेगा। वो प्रोसेस है दोस्तों आप जो कि आपका आसपास का या जो कि आपका जान पहचान का जैसे तैसे करके भी आपको CSC के साथ काम करना है तो दोस्तों आपको ये वाला प्रोसेस अप्लाई करने के लिए पड़ेगा। मतलब इसी प्रोसेस से हमें किसी भी एक CSC VLE के पास जाना है, जैसे कि मेरे जैसे VLE के पास आते हो तो दोस्तों मैं जो कि खुशी खुशी एक CSC ID दे, मतलब एक CSC ऑपरेटर आईडी दे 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 दूंगा। मतलब फिलहाल अभी के लिए जो कि मेरा पांचों का पांचों आईडी मैंने जो कि मैंने ऑपरेटर आईडी बना के मेरे जो भी काम करते हैं मेरे लोग जो कि काम कर रहे हैं, मैं तो दे नहीं पाऊंगा। मैं आपको ऐसे एक VLE के पास जो कि बोल रहा हूं जाके उनको ऑपरेटर आईडी मांग सकते हो, जो कि इंस्टेंट ऑपरेटर आईडी जो कि जनरेट हो जाती है। और आप हर एक CSC सर्विस में जो गवर्नमेंट प्राइवेट जो भी सर्विस होती है उसमें आप एक्सेस कर पाओगे। वो एक बीसी पॉइंट एक्सेस नहीं मिलेगा, यूसीएल के लिए एक्सेस नहीं मिलेगा और सब और डीजीपे में एक्सेस नहीं मिलेगा। और सभी सर्विस में जो कि आप ऑनलाइन का जितने भी जो सर्विस होता है सभी सर्विस में आप अच्छा खासा जो कि एक्सेस कर पाओगे, सब में काम कर पाओगे और वहां से अच्छा खासा जो कि पैसा भी कमा पाओगे। ये इंस्टेंट प्रोसेस है, आपको जो कि एक दिन में ये जो कि आईडी पासवर्ड मिल जाएगा। बस आप किसी भी VLE को इम्प्रेस करके आपको उनसे बात करना है, इतना कमीशन वगैरह जो कि हम बांट लेंगे, मुझे CSC ID का ज़रूरत है, मुझे CSC सर्विस भी मुझे सिटीजन को या मेरे जो पब्लिक या मेरी कस्टमर जो है उनको जो कि प्रोवाइड करना है, तो आप मुझे एक ऑपरेटर आईडी बना के दो। तो कुछ ऐसे VLE होते हैं जो कि आपको आसानी से वो आईडी पासवर्ड दे देंगे और आपको आपका आधार कार्ड, मोबाइल नंबर वगैरह लेके दोस्तों आपका आईडी जनरेट कर देंगे। आपका ऑपरेटर आईडी आपका मेल आईडी पर जो कि चला आएगा। यहाँ पर देख सकते हो मेरे जो कि पांच ऑपरेटर आईडी यहाँ पर देख सकते हो और पांचों का नेम देख सकते हो। तो दोस्तों कुछ इस तरह से आपको आईडी पासवर्ड मिल जाएगा और आप जो कि आसानी से काम कर पाओगे। और जिनका CSC ID apply करके अंडर रिव्यू में फंस गया है उनको भी यही प्रोसेस जो कि अप्लाई करना है, आपको जितना हो सके उतना जल्दी आपको मिल जाएगा। बस आपको डीएम के साथ विजिट, डीएम के साथ जो कि आपको फिजिकली जो कि विजिट करके मीटअप करके आपको बातचीत करना है और या तो कॉल पर बात करके जो कि आपको अप्रूवल लेना है, तब जाके दोस्तों आपको आईडी पासवर्ड मिल सकती है। नहीं तो दोस्तों आपको कहीं पर भी नहीं मिलेगा। जितना आप जो कुछ करना चाहते हो कर लो, फिर भी आपको नहीं मिलेगा। तो यही एक जो कि जेन्युइन और सही तरीका है CSC ID लेने का। लेना चाहते हो दोस्तों इसी प्रोसेस को जो कि स्टेप बाय स्टेप फॉलो करो, आपको आसानी से मिल जाएगा। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो थोड़ी सी भी आपको अच्छी लगी, हेल्पफुल लगी तो दोस्तों दबा के एक लाइक कीजिए और चैनल में पहली बार आए तो दोस्तों वो लाल कलर का बटन वो दबा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पास में जो बेल आइकन है उसे ऑल पर ऑन कीजिए। जब भी हम नया वीडियो अपलोड करेंगे सबसे पहले आपके पास आएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं कुछ अगले वीडियो में। आज के लिए टाटा एंड बाय बाय, जय हिंद।